बैस कर सकती है तो फिर गाय क्यों नहीं करनाटक में सिधार मिया सरकार की मंत्री ने कानून में बदलाओ के दिये निर्देश करनाटक की सिधार मिया सरकार राजगी पिछली बोमई सरकार की ओर से लगाए गए करनाटक की पशुपालन और पशुच किसा विज्जान मंत्री के वेंग्टेश का एक बयान कुछ इसी ओर इशारा कर रहे हैं वेंग्टेश ने कानून में संसुदन को किसानों के हित में बताते हुए कहा कि अगर भैसे काठी जा सकती हैं तो फिर गाय क्यों नहीं टी ओ आई की रिपोर्ट की मुताबिक करनाटक के पशुपालर मंदी ने अपने तर्कों को सही ठेराने की कोशिश करती हुए काह की खिसानों को बूरे हो चुके मुवेश्यों को रखने और मौत के बाद उनके शब को डिस्पोस करने में दिक्कतों का सामना करना पड़ता है उनने खुद का उधारन देती हुए दावा किया की हाल ही में उनके फार्म हाउस में मरी गाई के शब को ठिकाने लगाने में दिक्कतों का सामना करना पड़ा था कनेटग में पशुओं को लेकर कानून में संसोदन और फिर बिल वापस लेना का सिलसला कोई नहीं नहीं है बीएस यदि रुपा पूरवर्ती बीजेपी सरकार ने 1964 के अधिनियम में संसोदन करती हुए साल 2010 में और साल 2012 में गौ बिल पेश किये थे हालकि इसके बाद राजी में जब कांग्रेस की सरकार आई तब उसने बिल को वापस ले लिया था इसके बाद बॉमबई सरकार आई थी उसने फिर से संसोदन कर दिया और अब कानून को फिर से पलटनी की चर्चा चल रही है मंती ने 1964 के कानून को दिया हवाला 1964 के अधिनियम का हवाला देती हुए कहा कि इसमें बैलों और भैसों को काटनी की अनुमती देती हैं जबकि नया कानून गाए बचलों और सभी उमर के बैल और 13 साल से कम उमर की भैसों को काटने पर रोक लगाता है उन्होंने कहा कि जब कानून बैलों और भैसों को काटने की अनुमती देता है तो फिर गायों को क्यों नहीं काट सकते हैं गौरत लब है कि फरवरे 2020 में विधान सवा में काफी हंगामे की बीच बॉमई सरकार ने करनाटक गौहत्या की रोक्ताम और मवेशियों का सरक्षन विदेह 2020 को दोनी मत से पारित कर दिया था बिबक्षी पार्टियों ने बिल का विरोत किया था और सदन में विदेह की प्रतियों को फारते भी नजर आते थे अब जब सरकार बदल गई है तो इस कानून को वापस लेने की चरचा तेज हो गई है कनाटक की राजनितिक गलियारों में इस बात को लेकर जोरों से चरचा चल रही है कि नई सदार मेया सरकार जल्द ही इसे वापस लेने के लिए आधिया देश लेकर आ सकती है कनाटक की पशुपालर मंतरी का ये बयान भी इस उख इशारा कर रहा है कि संबन में नई सरकार जल्द ही कुछ कदम उठा सकती है